अग्षों बहुत स्वागा थे आपका केमिस्ट्री क्लास में मैं हूँ आपका केमिस्ट्री टीचर सुनी लिया दो बच्चों जैसे कि आपने देखा था हमने अपनी पिछली क्लासेज में विलियन चैप्तर के लिए बहुत सारी अलग-अलग चीजों को पढ़ा ठीके बच् देखा हमने राउड के नियम का वास्वदाब में आपेक्चिक अवनमन के साथ संबंद का पूरा मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देखा बच्चों इसी कड़ी में हमारा टॉपिक जो है वो आगे जा रहा है और हम आज अपना टॉपिक जो लेकर चलने वाले हैं हमारा आडू संक्या गुर्धर्म क्या होते हैं तो द्यान दीजिएगा द्यान दीजिएगा विलियन के वे कुण या गुर्धर्म जो केवल और केवल विले के कणो की चंख्या पर निर्भर पर निर्भर होते हैं नागी की मात्रा एवं प्रकृती पर क्या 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 लाते हैं बच्चों वो गुर्धर्म जो केवल और केवल विले के कणों की संख्या पर निर्भर होते हैं ना कि उसकी मात्रा एवं प्रकृती पर तो ये जो गुण है बच्चों इस गुण को आप किस रूप में जानते हों अडू संख्या गुर्धर्म की रूप में जानते हों ठीक ये अडू संख्या गुर्धर्म है अडू संख्या गुर्धर्म को जब आमने समझा बच्चों तो मैं इसको तोड़ा डिटेल में आपके सामने कुछ अडू संख्या गुर्धर्म के प्रकार बता दू अडू संख्या गुर्धर्म के प्रकार तो बच्चों जब हम प्रकार की बात करेंगे तो आप बहुत अच्छे से समझेए मुक्यता जो अडू संख्या गुर्धर्म है वह हमारे पास चार प्रकार के होते हैं बच्चों उसके चार प्रकार में अलू संक्यागुडधर्म का जो सबसे पहला प्रकार या उधारन हमारे पास है वह थी वाश्प दाबमें अव नमन बच्चों सिय अलू संक्यागुडधर्म का जो दूसरा महत्यपूड प्रकार है वो है क्वथनांक में उन्नयन बच्चों यहाँ पर उन्नयन का मतलब होता है व्रद्धी तीसरा महत्तुपूर्ण पाठे बच्चों वो है निमांक में अवनमन और यहाँ पर अवनमन का मतलब होता है कमी जब कि पर महत्तुपूर्ण भाग अडू संक्या गड़ धर्म का बच्चों वो है पराव फेरण दाव बच्चों यह हमारे पस चार महत्पून प्रकार है या आप कह दें उधारण है अडू संक्या गुर्धर्म के जैसे कि आपने डेफिनेशन देखा डेफिनेशन हमसे कह रही है बच्चों परिभाशा कि विलेयन के वेगोन या गुर्धर्म जो विले के कड़ों क संख्या पर निर्भर करते हैं इसकी मात्रा या उसकी प्रकृति पर निर्भर नहीं करते हैं वेगोन आडू संख्या गुर्धर्म कहलाते हैं डेफिनेशन को बच्चों समझना बहुत इंपोर्टेंट है और ध्यान देने वाली बात है तो इसके लिए में एक छोटा सा प् तो बच्चों प्रयोग क्रमांग वन में हम क्या कर रहे हैं बच्चों यदि मान लीजिए मैंने क्या किया बच्चों कोई एक पात्र ले लिया ठीक है यह कोई पात्र है और हम ऐसा मान के चलते हैं बच्चों कि इस पात्र में जल रखा हुआ है ठीक है यह जल है हमने इसमें जल भर दिया है अब हम क्या कर रहे हैं बच्चों इसी पात्र में हम अल्प मात्रा में ठीक है हम अल्प मात्रा में क्या करते हैं कि शक्कर का पाउडर के लगवक यह पाचास ग्राम मात्रा में क्या कर देते हैं ळेते बच्चों इसमें मिला देते हैं डाल देते हैं तो निश्चित रूप से आप देखेंगे, आपको क्या प्राप्त हो जाएगा, आपको प्राप्त हो जाएगा, आपको प्राप्त हो जाएगा, तो प्रियोग क्रमांक वन में हमने क्या किया बच्चों, हमने जल की मात्रा ली, थोड़ी दिर की लिए आपके सामने लेट कर ल दिया जैसे ही 10 g मात्रा को एक लीटर जल में घोलेंगे आप रियक्शन देखेंगे क्या होगा बिच्चों तुरंत तुरंत यानि की पतकाल जो शक्कर है वो पानी यानि की जल में कूंडता क्या हो जाएगे बिटे जी हां बिलकुल हो गुलनशील हो जाएगी यानि की गुल जाएगी उसको गुलने में जो समय है वह बहुत ज्यादा नहीं लगने वाला बहुत तेजी से जो शक्कर पाउडर है वो जल में घुल जाएगा ठीक इस प्रयोग के साथ ही हमें दूसरा प्रयोग भी लेते हैं प्रयोग क्रमांग दो बच्चो प्रयोग क्रमांग दो में हम क्या कर रहे हैं? हम पुने एक पात्र ले ले रहे हैं या हमारे पास एक पात्र है हमने इसमें भी क्या किया? जल की कुछ मात्रा ले ली कि माली जी ये जल है हमने यहां पर भी जल की कित्ती मात्रा ले लिए बच्चो सपोस एक लीड़ फिर हमने वही किया हमने शक्कर का इस बार पचास ग्राम का यह वाल एक क्रिश्टल ले लिया ठीक है ना याने कि इस बार आपने शक्कर को कैसा ले लिया है ठोस की रूप में है ना दानेदार होता ना तो हमने सीधा पचास ग्राम का यह कंड ले लिया है अब हम उसको इस पानी में क्या कर देते हैं बच्चों डाल देते हैं अब आप देखेंगे मात्राएं तो हमने दोनों में बराबर रखी है पानी भी हमने बराबर लिया हुआ है लेकिन क्या होग चुकि इस बर सक्कर का एक बड़ा क्रिस्टल है और जब इसको आप एक लीटर जल में रखोगे तो इसको घुलने में समय जादा लगेगा पहले प्रयोग की तुलना में यहाँ पे समय जो है वो जादा लगने वाला है क्यों लगेगा जादा क्योंकि यहाँ पर आपने एक बड़ा सा क्रिस्टल लिया और उसको एक लीटर पानी में डाल दिया तो उसके घुलने की जो दर होगी वो बहुत धीमी होगी वो धीर धीर घुलेगा ठीक है समझ मारी मेरी बड़ इसका मतलब यहाँ पर इसकी reactivity इसकी जो क्रिया शीलत्य वो क्या है लो है धीमी गति से हो रही है ठीक है तो जब मैं आडू संक्या गुरधर्म का अगर एक उधारन बोलूं कि जब आपने शक्कर को जल में घोला तो जो उससे जो मिठास उत्पन होगी, हम थोड़ी दिरकीडे मालने कि ये मिठास एक तरह का अडू संक्या गुरधर्म है विलेयन का, तो पहले प्रयोग में हमको ज स्क्कर की मात्रा वही है उसकी प्रकृति भी वही जल की मात्रा भी वही है, लेकिन फिर भी उसको घुले में समय ज़्यादा लगेगा उसकी किरिया शिलतका है दिमीगती से होगी इसलिए वहां पर वेलेयकीensitive संक्या कैवल एक कण लिया है जब कि उसकाण समय पर मिठास उ प्राप्त होगी हाँ एक समय आ जाएगा कि जब पूरी की पूरी वो क्रिश्टल जो है वो पानी में घुल जाएगा और उस हो सकता उस समय पर वो दोनों बराबर मिठास उत्पन करें लेकिन ततकाल पर आपको जो मिठास है वो सबसे ज़्यादा कौन देने वाला है प्रयोक को आगे भी बढ़ाने वाले हैं अभी समझेगा अगले पेश जैसे कि आपने देख रखा हुआ है कि हमने अडू संक्या गुडधर्म के आपको चार प्रकार बताए मैंने चार उधारन मैंने आपके सामने रखे थे सबसे पहला बच्चों मैंने रखा था वाश्पदाप म में अवनमन दूसरा मैंने आपके सामने रखा था वाश्पदाप के बारे में आज बात करेंगे और वाश्पदाप को समझेंगे तो सबसे पहले देखिए हमारा जो प्रेश्णों का वो किस रूप में आपके सामने आएगा शिद्ध करों की वाश्पदाप में आपके चिक अवनमन आप एक चिक वर्ड नहीं होगा यहां पर ठीक है प्रेश्ण में आप एक चिक सब्द नहीं इस्तमाल किया है भी तो हमारा प्रेश्णे सिद्ध करों की वाश्पदाप में आवनमन अवनमन एक अडू संक्यत गुडधर्म है बच्चो यह हमारा प्रेश्ण है हमको बताना है कि वाश्पदाप में जो अवनमन है वो एक अडू संक्यत गुडधर में यह हमको प्रूफ करना है बच्चो ध्यान दीजेगा बहुत मात्पूर्ण प्रेश्ण है और काफी बार एक्जाम में पूछा जाता है ठीकें ध्यान दीजे इस प्रेश्ण को प्रारंब करने के लिए ठीकें इसका जो solution है उसको प्रारंब करने के लिए आप कहां से प्रारंब करेंगे बच्चो याद करिए मैंने आप लोगों को राउल्ट के नियम और वास्पदाब में आप एकचिक अवनमन में एक मात्रात्मक संबंध को विएनजा की रूप में प्रूफ करके दिखाया था ठीके बच्चों राउल्ट के नियम राउल्ट का नियम एवन वाश्प दाब में आप एकचिक चिक अवनमन में संबन्द बच्चो अगर आपको याद होगा तो ये संबन्द हमने हाल ही की क्लास में डेराइव किया था और संबन्द हमने जो निकाला था बच्चो वो था एकस बी इस एक्वल टू पीए जीरो माइनेस पीए अपॉन पीए जीरो ठीक यह हमने एक मात्रात्मक संबन्द पढ़ रखा था इसको हम तिलहाल में समीकरण एक बना लेते हैं बच्चो आपको यहाँ पर याद रखना है बच्चो बहुत अच्छे से किंतु विले का मोल प प्रभाज तो बच्चो सबसे पहले हम विले की मोल प्रभाज का सूत्र रिटन करेंगे वो होगा xb is equal to nb upon na plus nb इसको मैं समीकरण दो बना लेता है बच्चो हमको बताना है कि वास्वताब में अवनमन एक अड़ू संक्य गुरधार में और मैंने यहाँ पर आपको संबंद बताया और मैंने आपको विले की मोल प्रभाज का सूत्र बताया तो समीकरण एक का प्रियोग करके मैं कुछ concept निकाल रहा हूं ध्यान दो एक से समीकरण एक जो है बच्चों यहाँ पर आप देख रहा हूं आपके सामने वैल्यू लिखी हुई है हमारे सामने यहाँ पर लिखा हूब बट पीए जीरो तो यह जो पीएलो है इसको समीकाण गें सजरे यथि जब बराबर का निशान है ना बच्चों यह बाला यह बराबर का निशान हमारा किस में से बदल जाएगा हम सको मदल देंगे कि समानु assessing क्या को इस finding मes कि युआ को sensors हटा ओगे तो बराबर का निशान जो है वो इसमें बदल जाएगा समनु पाथि में बदल जाएगा तो हम इसको लिखेंगे किसा हम इसको कुछ इस देरेख पाएंगे XB इस समान अनुपाती होगा न इस डारिक्ली प्रपोर्शनल PA0 माइनस PA ठीक है बच्चो अब आप बोलो कि सर ये PA0 कहा गया तो बच्चो हमने उसको दरासल क्या माल लिया हुआ उसको एक नियतांक माल लिया हुआ है और जब उसको हटाया हुआ है हमने इस बराबर के निशान को समान अनुपाती की चिल्न में क्या कर दिया बदल दिया है ठीक है तो ये हमको मिल जाएगा यहां पर बच्चो हम लिखते हैं माना PA0 PA इसको आप बेलपी के बराबर मान के चलते हो और हम इसको कहते हैं इसको हम कहते हैं वाश्प दाब में अव नमन क्या कहते हैं बच्चो हम इसको वाश्प दाब में अव नमन कहते हैं मैं इसको क्या करता हूँ संबंद या समीकरण नंबर 3 बना देता हूँ ठीक है बच्चो ध्यान देने वाली बात है इसी प्रकार शमी करन 2 को भी मैं आपके सामने हल करूँगा ठिक तो इसी प्रकार समी करन 2 से तो देखिए समी करन 2 से हमको क्या परिणाम मिलेगा क्या नतीज़ा निकल कर आएगा यह है आपका समी करन 2 तो बच्चों समीकरण 2 में xb बराबर यह जो वैल्यू आप देख पा रहे हो ना यहां पर कौनसी यहां पर आप जो वैल्यू देख रहे हो na plus nb हम क्या करने वाले बच्चों यह हमारी जो वैल्यू है वो नियतांग है याने वो फिक्स है इसका योगात मक जो मान आएगा वो हमेशा एक के तुल आएगा प्रेयोगों की आधार पर यह चीज इस पश्ट की जा चुकी है तो अगर यह नियतांग है तो हम फिर से नियत जांक में बदल जाएगा इसका मतलब है कि यह हो जाएगा समानुन पाती तो यहां प्यारा जाएगा बिटा इसको हम बोलेंगे अपना समीक्रण नंबर 4 बच्चों हम समीक्रण 3 के तुलना जब समीक्रण 4 से करेंगे तो हम देखेंगे कि जो xv है वो pa0-pa के समानुन पात तो 3 और 4 से अगर हम लिखें तो क्या हम इस तरह से लिख सकते हैं कि pa0-pa समानुन पाती nb है यह इसी संख्यात्मक मान को हम लिख सकते हैं del p समानुन पाती nb बच्चों जब हम इसको define करेंगे है इसको जब हम समझेंगे तो देखेंगे कि हमारी definition जो हो हमारे सामने आईग जो आईगी बच्चो definition हम देख सकते हैं यहाँ पर जो डेल पी है डेल पी को आपने क्या बोला था यहाँ पर आपने इसको बोला हुआ वाश्पदाब में अवनमन तो बच्चों जो वाश्पदाब में अवनमन है वह विले के मोलों की संक्या के समानुन पाती है मतलब वे इसका मतलब आप्रत्यक्ष रूप से हमने ये बेरिवेशन के थुरू ये प्रूफ किया बच्चों कि जो वाश्पदाब में अभनमन है वो एक अडू संक्यक कुड़धर्म है क्योंकि वो विले की कड़ों की संक्या पर निर्भर करता है ठीक है बच्चों इस प्रेशन को बहुत अच्छे से सॉल्व करिएगा और प्रैक्टिस करिएगा इसकी क्योंकि बुक में इसको बाइद एक्सपेरिमेंट सब्दों से बोलकर समझाया गया हुआ है और उतने अच्छे से एक्कुरेसी नहीं आती है जितने अच्छे से यहां पर हमने उसको मैखामेटिकल तरीके से समझाया हुआ है ठीक है